Hello everyone, welcome back to Richa's Manor. आज की जो मेरी रेसिपी है वो vrat special है और मुझे ऐसा लगता है कि ये रेसिपी अभी तक आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिली होगी। फ़र्स्ट टाइम मैं इसको आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और सच में ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनी है। कई बार क्या होता है कि व्रत के दौरान हमारे यहाँ अगर कोई ओकेजन है तो काफ़ी सारे लोग फास्ट में रहते हैं जो हमारे घर आते हैं, तो उस समय अगर आप उनको ये रेसिपी खिलाएंगे तो वो आपको दुआएं देकर जाएंगे। सीरियसली ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा tasty बनी है, तो इसको आप ट्राई ज़रूर करिएगा और रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और इसको बनाने के लिए बस छोटी-मोटी थोड़ी सी तैयारियां करनी होती हैं पहले से, और रेसिपी बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है, मिनटों में बनकर तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हो ये रेसिपी मैंने बनाई है सिंघाड़े के आटे से बनी हुई पापड़ी, उबले हुए आलू और दही और थोड़ी सी चटनियों के साथ। तो इसके लिए मैंने ये पापड़ी तैयार करी है, इसकी रेसिपी मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। ये सिंघाड़े के आटे से बनी हुई है, इसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हो और या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर सकते हो। और इसके साथ ही हमको चाहिए व्रत में खाई जाने वाली सौंठ की चटनी, इसकी भी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसका लिंक भी आपको ऊपर मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके साथ हमें एक हरी धनिया की चटनी भी बनानी है, जिसके लिए मैंने हरी धनिया, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा जीरा ले लिया है। थोड़े से पानी के साथ हम इसको पीस लेंगे और इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे सेंधा नमक और आधे नींबू का रस हम इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि इसमें फ्लेवर आ जाए। तो चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। इसके साथ हमें एक और प्रिपरेशन करनी है, जिसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी दही और इसको हम एक छन्नी के सहायता से छान लेंगे, जिससे कि ये अच्छे से स्मूथ हो जाए, बिल्कुल चाट में खाने लायक। और इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच पिसी हुई चीनी, या फिर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे चौथाई छोटा चम्मच सेंधा नमक, क्योंकि ये vrat ki recipe है इसलिए हम यहाँ पे सेंधा नमक का यूज़ कर रहे हैं। तो लीजिए हमारी प्रिपरेशन हो चुकी है। तो चलिए हम बनाते हैं अपनी व्रत में खाई जाने वाली papdi chaat। इसके लिए मैंने एक ऐसा बोल ले लिया है जिससे कि ये बनाने में भी आसान हो और खाने में भी। इसके बाद यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू ले लिए हैं जिस, जिसको मैंने डाइस में काट लिया है। और इन आलूओं को हमें ठंडा लेना है, गर्म बिल्कुल भी नहीं लेना है, यानी फ्रिज में रखे हुए ठंडे आलू हों। इसके बाद जो पापड़ी हमने ली है इसको हम तोड़कर डाल लेंगे। एक चीज़ मैं यहाँ पर भूल गई हूँ, गार्निशिंग में तो मैंने यूज़ कर लिए थे ताज़े अनार के दाने, लेकिन आप इस लेवल पर भी थोड़े से अनार के दाने डाल दीजिए इसके अंदर, उससे इस रेसिपी का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि वो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है इस रेसिपी में। अब इसके बाद जो हमने दही फेंट कर रखा था उसको इसके ऊपर डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा भुरे जीरे का पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। साथ ही यहाँ पर मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ जो हमने सौंठ चटनी बनाई थी व्रत के लिए, इसको ऐड करेंगे इसके अंदर।
इसके बाद इसमें जो हरी धनिया की चटनी बनाई थी उसको भी डालेंगे। आप देख रहे हो अभी से कितनी टेस्टी दिखने लगी है। साथ में मैंने जो अनार छील के रखे यानी अनारदाने, इनको भी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने गार्निशिंग के लिए डाले हैं, बट आप अंदर इसके खूब ढेर सारा डालना जिससे कि और ज़्यादा टेस्टी बन जाए। पापड़ी और दोनों चटनी अगर पहले से तैयार हैं तो ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इतने झंझट करने की क्या ज़रूरत है, बट यकीन मानिए झंझट बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपकी चीज़ें पहले से तैयार हैं तो ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। तो लीजिए हमारी फलाहारी चाट पापड़ी तैयार है। और अगर आपने इसको एक बार खा लिया तो आप सोचेंगे काश रोज़ व्रत होता मैं इसको रोज़ बनाकर खाती। तो आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा और मुझे कम, और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you so much for watching.